दोस्तो नमस्कार एस्टो तरदेव पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कुम रासी के जातकों के कौन सबसे बड़े दुस्मन होते हैं यानि किस रासी के जातक दुस्मन होते हैं और कौन सी वो रासिया हैं जिन रासी के जातक उ के बहुत अच्छे मित्र होते हैं और किन रासियों के जातकों से इनको सावधान रहना चाहिए ताकि ये अपने नुक्सान को बचा सके तो कुम्ब रासियों के बारे में अब हम समझेंगे कि कौन दुस्मन है और कौन उनके दोस्त हैं आगे बढ़ने से पहले हमें जानना ज वायू तत्यों की रासिये और यह गरह यूरेनेस त्वारा सासित होती है कुम्ब रासियों के जातक मोडन होते हैं और इंडेपंडेंट रहना पसंद करते हैं कुम्ब मिलनसार अट्रेक्टिव होते हैं और वह उन व्यक्तियों के मित्र होते हैं जो उनकी बराबरी कर सकते हैं और या उनको अच्छी से समझते हैं यही चीजे हैं जिनके बेसिस पर हम पता करेंगे कि आपकी compatibility बाकियों के साथ कैसी है दोस्तों कुम्ब का जो बेस्ट तालमेल होता है वो मेश, मिथन और सिंग से होता है और क्यों होता है वो भी हम समझ लेते हैं दोस्तों कुम्ब और मेश की जो compatibility है वो इसलिए अच्छी होती है क्योंकि मेश का व्यक्तित सुभाव से थोड़ा inclusive होता है और यही कारण है कि आप उनके साथ मिल खाते हैं आप और मेश रासी बहुत अच्छे दोस्त बनते हैं बहुत fast friendship होती है आप लोगों के बीच में और उनके साथ एक मजबूत बंधन आप साजा करते हैं आप हमेशा खुद को बिजी रखना पसंद करते हैं इसी वज़े से आप लोगों के बीच जगड़े नहीं होते आप और आपका दोस्त कभी भी एक दूसरे को कंट्रोल करने की कोशिस नहीं करता है और देखते हैं कुम्ब की मिथन के साथ compatibility कैसी होती है क्योंकि ये भी जो है एक अच्छी रासी जो है कहलाती है कुम्ब के लियास से तो मिथन के साथ आपकी दोस्ती उत्ते जक और सेटिसफाइंग होती है और दोनों में एक दूसरे के लिए natural attachment जैसी बात देखने को मिलती है natural attraction भी आप को यहाँ पर देखने को मिलेगा मिथन के साथ आप और आपका दोस्त curiosity से भरे रहते हैं इसी लिए आप दोनों की अच्छी बनती है मिथुन रासी वालों के बहुत कम करीबी दोस्त होते हैं और आप उन में से एक होते हैं कुम रासी वाले जो हैं मिथुन के साथ एक अच्छी बॉंडिंग बनाते हैं रेर बॉंडिंग बनाते हैं ही अब बात करते हैं सिंग रासी की तो मिथन और सिंग की आपकी जो संगती है उसको पसंद करते हैं क्योंकि आप सांत नेचर के हैं आप और आपका दोस्त फिटनेस को ले करके क्यूरियस होते हैं आपका दोस्त आपके emotional behavior को समझने की पूरी कोशिस करता है और आप दोनों बहुत अच्छे friend बनते हैं एक दूसरे की छमताओ का भी आ travelling राशी के साथ बहुत अच्छी compatibility होती है अगर हम बात करें कुंब की compatibility कुंब के साथ जब आप अपनी राशी के किसी व्यक्ती के साथ होते हैं तो आप अच्छा और बेटर फिल करते हैं आपको और आपके मित्र को charity करना अच्छा लगता है आप और आपका दोस्त जानते है कि एक दूसरे से बेस्ट एक दूसरे को बेस्ट कैसे फिल कराया जाए और एक दूसरे के लिए क्या चीजे बेस्ट हैं जिससे आप एक दूसरे को स्पेसल फिल कराते हैं दोस्तो अब बात करते हैं आपकी दुस्मन रासियों की कौन वो रासिया हält, जो आपकी दस्बन है, जिनके साथ आपकी बिलकुल नहीं बनती, तोस्तों, आपकी विर्स और विर्स्चिक राशी से बिलकुल नहीं बनती, ये दोनों राशियां आपकी घंगोर दस्बन हैं, क्यों हैं, वो भी आप समझ लेजे, कुम्ब और विर्सब इनकी compatibility बहुत कुछ अलग होती है कुम्ब और विर्सब में बहुत कुछ समान नहीं होता एक दूसरे के साथ आपकी matching नहीं होती विर्सब अपने दोस्तर पर अधकार जमाते हैं और कुम्ब रासी द्वारा जो है एक दूसरे को control करने से नफरत करते हैं वो नही विर्सब रासी वालों का असब नेचर आपको पूरी तरह सब परिसान करता है और इसी वज़े से आपकी विर्सब के साथ दोस्ती नहीं होती और एंड में जाकर आप पाएंगे कि विर्सब के साथ आपकी दुस्मनी नजर आती है और आप ये देखिए गया कि आपके जो पास पास जो दुस्मन हैं वो काफी सारे लोग विर्सब से ही आते हैं कुम्ब वालों की व्रस्चिक रासी वालों के साथ भी बिल्कुल नहीं बनती आप और व्रस्चिक रासी अत्यदिक जिद्दी हैं और यही कारण है कि आप अच्छे दोस्त नहीं बन पाते हैं आप औ लिए कुम्बरासी वालों को व्रशवरासी और व्रश्चक रासी सावधान रहना चाहिए तो दोस्तों ये था कुम्बरासी की compatibility के बारे में कि कौन के दोस्त हैं कौन के दुस्मन हैं अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजेगा. Thank you very much. Thank you very much for watching this video. Thank you very much.